नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, बताना चाहूंगा कि इंडियन आर्मी को कार्बाइन्स खरीदनी थी और इसके लिए UAE की एक कंपनी देखी जा रही थी और ऐसा भी था कि इसी के साथ में डील फाइनल होगी, लेकिन अब ये डील दोस्तों नहीं फाइनल होती दिख रही और ये दोस्तों अपना ट्रैक लूज करती जा रही है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जिस UAE की आर्म्स मैन्युफैक्चरर कंपनी को हमने शॉर्टलिस्ट किया था क्लोज क्वार्टर कार्बाइन्स के लिए, उसने defence मिनिस्ट्री को एक लेटर लिखा है और एक क्लैरिटी मांगी है कि क्या वह इस प्रोजेक्ट को और ज़्यादा डिले करना चाहता है या बंद करना चाहता है, जो ऑलरेडी दो साल डिले हो चुका है। तो दोस्तों, ये है UAE का कैरेकल ग्रुप, जिसे कि 2018 के अंदर सबसे लोएस्ट बिडर देखा गया था और इसे चुना गया था हमारी Carbine देने के लिए। लेकिन अब इसने कंसर्न शो किए हैं, स्पेशली दोस्तों उस कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट के बाद में, जिसमें यह कहा जा रहा है कि अभी ये ऑर्डर शायद डिले हो जाए या फिर कभी न हो, और इसीलिए इसने अब कहा है कि फाइनल कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर आपकी क्या राय है और क्या स्टेटस है ये हमें बताया जाए ताकि हम वेपन की सप्लाई शुरू कर सकें। और इस कंपनी ने लेटर के अंदर लिखा है कि ये प्रोग्राम जो आप चलाना चाहते हैं हमारे साथ में, ये फास्ट ट्रैक प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम है, तो इससे हमारे जितने भी प्रोडक्शन रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर स्ट्रेस आ जाएगा, लेकिन फिर भी हम इसके लिए तैयार हैं, लेकिन हमें वेपन सिस्टम कंटिन्यू बेसिस के ऊपर तैयार करने होंगे। तो ऐसे में आपका इसके ऊपर क्या स्टैंड है ये हमें जल्द से जल्द बताया जाए ताकि हम इसके ऊपर काम शुरू कर सकें। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि कैरेकल ग्रुप ने स्पष्ट रूप में ये पूछा है कि आप हमें प्रोग्राम के स्टेटस के बारे में बताएं ताकि हम उसकी तैयारी कर सकें। और दोस्तों ये भी बता दें कि ये अगर डील हो जाती तो ये पहली डील होगी जो इंडिया और किसी UAE की किसी कंपनी के बीच में साइन होती। लेकिन अब इसके ऊपर अलग-अलग तरह के व्यू आ रहे हैं। ये प्रोग्राम 2018 के अंदर शुरू हुआ था, लेकिन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा है। लेकिन दोस्तों अब इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि अभी आत्मनिर्भर भारत के ऊपर हम बल दे रहे हैं, नई नीतियां हमने बना ली है। ऐसे में लोकल जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं वे भी अब देख रही हैं कि हमें कोई ऑर्डर मिले और हम प्रोडक्ट तैयार करना शुरू करें। तो ऐसे में दोस्तों इन कार्बाइन्स के ऊपर कोई डिसीजन फाइनली आता हुआ दिख नहीं रहा है। और दोस्तों ऑलरेडी हमने दो साल लेट कर दिया है, ये फास्ट ट्रैक कॉन्ट्रैक्ट था, तो ऐसे में दोस्तों अब लगता नहीं ये प्रोग्राम आगे बढ़ेगा, लेकिन फिर भी हम फाइनल कुछ नहीं कह सकते। अब हो सकता है छह महीनों के अंदर कोई कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग हो जाए। धन्यवाद, जय हिंद।